आई इंडिया के सफलता के दो वर्ष पूंड होने पर आयोजितकार क्रम विकास एवं मिशन शक्ती की बात सीधे सरकार के साथ के प्रायोजक हैं जीडी गोइंग का पब्लिक स्कूल सीतापूर सिनेमा के प्रतिलगाव बच्चों और युवाओं में किस हत्तक होता है ये व्यक्त करना बहुत ही कठिन है कई युवा तो सिनेमा को अपने जीवन का इतना एहम हिस्सा मान लेते हैं कि वह अपनी पढ़ाई लिखाई को भी दरकिनार कर देते हैं परन्तु बॉलिवुट एक्टर भी पढ़ाई लिखाई की महतुता को समझते हैं और कई मौकों पर विद्यार्थियों को भी ये सीख देते हैं कुछ इसी तरह का नजारा देखने को मिला जब टीवी सीरिल के एक्टर और हासे अभिनेता केके गोस्वामी लहरपूर में बच्चों को ये सीख देते नजराए कि बच्चों को मन लगा कर पढ़ाई करनी चाहिए एक्टर तो किसी भी उम्र में बना जा सकता है परन्तु कलेक्टर बनने की एक उम्र सीमा होती है केके गोस्वामी ने शक्तिमान, CID, Crime Patrol, जूनियर जी जैसे प्रसिद धरवाहिकों में अपनी अदाकारी से सभी को हसाने का कारी किया वह बच्चों को सीख भी परदान की है केके गोस्वामी के लहरपूर आगमन पर उपजिलादिकारी लहरपूर अनुपा मिश्रा ने उनका स्वागत किया यह जानकारी भी दी गई कि जल्द ही लहरपूर की एतिहासिक इमारतों को सिनेमा के माध्यम से दिखाने का प्रयास किया जाएगा इस अवसर पर इस्थानी लोगों की भारी भीड बॉलिवुट एक्टर को देखने के लिए उमर पड़ी कारिकर्म का संचालन सामाजिक कारिकरता मुहम्मद हसीन अनसारी ने किया इस मौके पर नियाइक मजिस्ट्रेट सीतापूर वप्रशासक नगरपालिका परिशद लहरपूर दिव्वी ओजह तथा तहसीलदार लहरपूर शेशी बिंदू नायब तहसीलदार हरीश रस्तोगी डॉक्टर अक्तर हुसैन डॉक्टर रिजवान मास्टर वकील एहमद मास्टर जमाल एहमद मुहमद अफ़ान अनसारी रवी कुमार इसलामुद्दीन सभासत सुल्तान एहमद समेत कई बच्चे वगड़माने नागरिक उपस्थित रह खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया